Tony Chidiya और गोरी कौवी नदी में पानी पी रहे थे तो उन्हें एक अंडा घोंसले में रखा हुआ पानी में तैरता हुआ नज़र आता है। वह चिड़िया कहती है कि गोरी बहन, देखो किसी का अंडा पानी में बह रहा है, पता नहीं किसका अंडा है। फिर वह Tony Chidiya उस अंडे को उठा के ले आती है। अब गोरी कौवी कहती है कि टूनी बहन, ये अंडा तो मुझे किसी चिड़िया का ही लग रहा है। तो Tony Chidiya कहती है कि बहन, इस अंडे को मैं ले जाती हूँ अपने घर और मैं इसकी देख रेख करूँगी, क्योंकि इसमें अंडा में से बच्चा निकलने वाला है और मैं इस अंडे से जो बच्चा निकलेगा मैं उसकी परवरिश करूँगी। कुछ दिनों के बाद उस अंडे से एक बच्चा खूबसूरत निकलता है। वह बच्चा किसी चिड़िया का ही होता है। वह Tony Chidiya उस बच्चे को देखकर बहुत खुश होती है और उससे बहुत प्यार करने लगती है और वह मन में सोचती है कि अब मैं इस बच्चे को किसी को नहीं दूंगी, यह मेरा बच्चा है और मैं ही इसकी परवरिश करूंगी और ये बच्चा मुझे ही माँ कहेगा। अब वह बच्चा बड़ा ही सुंदर होता है और Tony Chidiya उस बच्चे से बहुत प्यार करती है। अब वह एक दिन गोरी कौवी और कालू कौवे के पास जाती है और उन दोनों को इस बच्चे का राज मालूम था, इसलिए वह Tony Chidiya कौवे कालू को और गोरी कौवी को कहती है कि कालू भैया, इस बच्चे के बारे में सिर्फ तुम्हें और मुझे पता है, बाकी किसी को नहीं पता है। तो मैं इस बच्चे को मैं ही रखूँगी, मैं ये बच्चा किसी को नहीं दूँगी, तो तुम इस बच्चे के बारे में किसी से चर्चा मत करना। तो गोरी कौवी कहती है कि बहन, हम किसी से नहीं कहेंगे, तुम इस बच्चे को आराम से पालो।
फिर कुछ दिनों के बाद वह चिड़िया का बच्चा बड़ा हो जाता है। फिर उधर कालू कौवा और गोरी कौवी Tony Chidiya के घर आते हैं और Tony Chidiya से कहते हैं कि टूनी, तुम्हें अब हमें रोज़ खाना ला के देना पड़ेगा। अगर तुम हमें खाना लाकर नहीं दोगी तो इस बच्चे के बारे में हम सभी पक्षियों को बता देंगे। तो Tony Chidiya कहती है कि कालू भैया, तुम इतने बदल क्यों गए हो? तुमने तो कहा था कि इस बच्चे के बारे में मैं किसी को नहीं कहूँगी। तो कालू कौवा कहता है कि मैं इस बच्चे का बड़े होने का इंतज़ार कर रहा था ताकि मैं तुम्हें ब्लैकमेल कर सकूं। फिर वह चिड़िया कहती है कि ठीक है, तुम्हें रोज़ खाना मिल जाया करेगा, तुम इस बात को किसी से कहना मत। अब वह चिड़िया का बेटा कहता है कि माँ, कालू अंकल क्या कह रहे थे? तो चिड़िया कहती है कुछ नहीं, वो मेरे दोस्त है। फिर कुछ दिनों के बाद कालू कौवा और गोरी कौवी चिड़िया के घर आती है और चिड़िया से कहती है कि हम जंगल जा रहे हैं, हमारा ये घोंसला टूट गया है, तुम हमारा घोंसला बना देना। फिर चिड़िया कहती है कि कालू भैया, मैं तुम्हें रोज़ खाना दे देती हूँ, अब ये घोंसला बनाऊंगी तो मैं खाना कब लाऊंगी? तो कालू कौवा कहता है कि अगर तुम घोंसला नहीं बनाओगी तो हम इस राज को खोल देंगे। अब वह चिड़िया का बच्चा उन दोनों की सारी बातें सुन लेता है और वह बहुत ही गुस्सा हो जाता है। वह अपनी माँ Tony Chidiya से कहता है, माँ तुम इन कौवों से मत डरना, मैंने तुम्हारी सारी बातें सुन ली, मैं तुम्हारा ही बेटा हूँ और मैं तुम्हारे पास ही रहूँगा, इन कौवों को खाना देने की कोई ज़रूरत नहीं। तो वह चिड़िया अपने बेटे की बात सुनकर बहुत खुश हो जाती है। अब कुछ दिन के बाद फिर गोरी कौवा और कालू कौवा वहाँ पर आते हैं। तो Tony Chidiya का बेटा कहता है कि ए दुष्ट कौवो, तुम यहाँ से भग जाओ, मेरी माँ को मत परेशान करना, मैंने तुम लोगों की सारी बातें सुन ली है। फिर वह गोरी कौवी और कालू कौवा वहाँ से चले जाते हैं और वो दोनों ही Tony Chidiya और उसका बेटा दोनों अच्छे से रहने लग जाते हैं। तो दोस्तों, आपको ये हमारी कहानी अगर पसंद आई तो हमारे वीडियो को एक लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन को ऑल पे कर लेना ताकि आने वाली कहानी आपसे मिस ना हो जाए।